Hello everyone and welcome to my channel. देखिए 69th BPSC 30th सितंबर को स्केड्यूल्ड है as per the latest calendar updation. तो 69th BPSC में अभी हमारे पास 90 प्लस डेज बचे हुए हैं। अभी मैं आपके समक्ष एक पेड जो क्विज थी मेरे 67th BPSC, 68th BPSC के लिए, उसका 1000 एमसीक्यूज जो कि different subjects history, polity, geography, Bihar special, current affairs सभी का मिक्सचर है। लगभग 1000 प्लस करंट अफेयर्स हैं जो कि काफ़ी मल्टी डायमेंशनल है। वो टोटली फ्री जो है सभी एस्पिरेंट्स के लिए, उसको आप एज ए सैम्पल अटेम्प्ट कर सकते हैं 69th BPSC के लिए। और जो स्टार्टिंग मेंटरशिप स्कीम है फर्स्ट ऑफ जुलाई से, उसके लिए एज ए सैम्पल उसको आप रिकग्नाइज कर सकते हैं कि whether to take part in the mentorship scheme और नॉट। इसमें क्या है, देखिए मैं इसका लिंक आपको पिंड कमेंट में यूट्यूब वीडियो के नीचे दे दे रहा हूँ, उससे आप उसको ज्वाइन करेंगे। और लिंक जो है स्टार्टिंग 100 मेंबर्स के लिए भी वैलिड है, फिर उसको एक्सटेंड कर दूंगा जब मेंबर्स उसमें बढ़ने लगेंगे। तो इसमें आप पार्टिसिपेट कीजिए और अपने प्रिपरेशन जो आपने अभी तक की है उसको एक बार एसेस करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि हिस्ट्री के, पॉलिटी के, जियोग्राफी के, बिहार स्पेशल के मल्टी डायमेंशनली वो क्वेश्चंस फ्रेम किए गए हैं जो कि आपको जो रूटीन टेस्ट सीरीज़ है मार्केट में उसमें नहीं मिलेगी। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ जुलाई से मेंटरशिप स्कीम स्टार्ट होगी, उसकी डिटेल्स अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड्स में आपको बता रहा हूँ। बट ये वाले जो एम सी क्यूज़ हैं उनको आप फ्री ऑफ कॉस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं चैनल को ज्वाइन करके। देखिए 69th BPSC prelims mentorship scheme जो है बेसिकली एक हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज होगा जिसमें डिफरेंट सोर्सेज जो रूटीन सोर्सेज हैं उनसे एमसीक्यू फॉर्मुलेशन होगी, साथ में पिक्स का रिवीजन होगा और साथ में जो चेंजिंग नेचर ऑफ प्रीलिम्स है, अब रोट लर्निंग और डायरेक्ट टू द पॉइंट वाले जैसे क्वेश्चंस आते थे मे भी आपको 69th BPSC में ना देखने को मिले। 68 में उसका ट्रेलर हमें दिख चुका है, साथ में ऑप्शन सफलिंग भी देखने को मिला था। और third the most important thing is that कि निगेटिव मार्किंग अब पिक्चर में है, तो उसको भी कंसिडर करते हुए हमें कैसे अपने स्कोर्स को मैक्सिमाइज करनी है और साथ में कट ऑफ को क्लियर करना है। तो ये हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज जो है मेरा एक्सपीरियंस, नॉलेज जो डिफरेंट एडटेक्स के साथ रहा है और जो मैंने कोर्स डिज़ाइंस मॉड्यूल की है हर अलग अलग जगहों पे, उसी के बेसिस पे ये मेरी अपनी इनिशिएटिव है। और GramseSangram मैं सिक्सटी सेवन से चला रहा हूँ ऑलमोस्ट। उस क्विज में आप देखेंगे कि टॉप 1151 ऑनलाइनर्स जो सीरीज़ थी बिहार स्पेशल के लिए, उसमें 30 से अबव जो क्वेश्चन है एकदम लाइन बाय लाइन आप जाके मिला लीजिए, क्वेश्चन वहीं से आए थे, मतलब लिफ्ट किया गया था। 68 में भी बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिले, मैंने क्लेम नहीं किया और मैंने ना ही उस पर वीडियो बनाई कि इससे ये क्वेश्चन आया, बट जिन्होंने अटेम्प्ट किया है, जिनको भी उससे एडवांटेजेस मिली है, उन्होंने ज़रूर रिकॉग्नाइज करके मुझे मैसेज ज़रूर किया है। तो ठीक है, अब मेरे बारे में, मेरा नाम तो Ashish Ranjan है, चैनल पे विजिबल है तो बताने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, मैं लगभग तीन चार चार साल से मेंटरशिप में हूँ और अलग अलग एडटेक्स के साथ जुड़ा हुआ है। नाम बताना सही नहीं समझता यहाँ पे कि किस किस एडटेक्स के साथ मैं जुड़ा हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे मैंने BPSC, UPPCS, UPSC इन सभी की जो है कोर्सेज डिज़ाइन की हुई हैं, जिसके आधार पे मतलब जो डिफरेंट आपको कोर्सेज मार्केट में देखने को मिलते हैं, काफ़ी हद तक उसमें मेरा भी योगदान कहीं ना कहीं रहा है अलग अलग पीसीएस वर्टिकल्स में। साथ में मेरा प्रिपरेशन रहा है, उससे पहले मैं तीन चार साल प्रिपरेशन भी किया हूँ। सिक्सटीन BPSC का जो के साथ जो मेरा ट्रस्ट है आप कह सकते हैं उसको वेल डॉक्यूमेंट मैंने अपने चैनल पे कर रखा है। आप देख सकते हैं मार्कशीट्स, आरटीआई कॉपीज़, जो भी चीज़ें हैं चैनल पे दी गई हैं, आप देख सकते हैं। So you can trust me on my knowledge as well as the experience कि मेंटरशिप स्कीम को क्यों ज्वाइन करना चाहिए। उससे पहले मैं यही कह रहा हूँ कि एज ए सैम्पल उन थाउजेंड एमसीक्यूज़ को आप प्रैक्टिस कीजिए। मेंटरशिप जो है वो फर्स्ट ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, तो आपके पास एम्पल अभी लगभग दस से बारह दिन है जिसमें आप जान सकते क्या हमें ज्वाइन करना चाहिए या नहीं ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। GramseSangram MCQ series में क्या होगा कि डिफरेंट सब्जेक्ट्स के हम एमसीक्यूज दे, देखेंगे और वो ऑप्शन में आपको इंटरलिंकेज देखने को मिलेगा कि अगर हिस्ट्री का ही क्वेश्चन है तो हो सकता है उसमें कुछ आपको करंट का पार्ट दिया गया हो, हो सकता है उसमें कुछ पॉलिटी का रिवीजन भी कराया गया। मतलब सिर्फ एक एमसीक्यू में आपकी हिस्ट्री की टेस्टिंग नहीं होगी, वो आपको एमसीक्यू से पता चल जाएगा। वो आपका करंट हो, पॉलिटी हो या फिर इकोनॉमी हो, कहीं से भी क्वेश्चंस जो है मिक्स करके दिए जाते हैं। एक यूनिक फॉर्मुलेशन मेरा अपना यूएसपी रहा है। आपको मैं यही कह रहा हूँ कि एक बार आप जब देखेंगे तो इसको ज़्यादा बेटर आपको पता चलेगा। साथ में एनसीईआरटी के बुक्स से वो क्वेश्चंस रहते हैं, तमिलनाडु की बुक्स हो या रूटीन लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम कह लीजिए, बिपिन चंद्रा या घटना चक्र, जो पीवाईक्यूज है उन सभी सभी बहुत सारे क्वेश्चंस जो है इंटरमिक्स करके फॉर्मुलेट किए जाते हैं। बिहार स्पेशल।